अगर आपको भी लग रहा है कि आपका व्यवसाय और व्यापार अच्छे से नहीं चल रहा है, उसमें तरक्की नहीं हो रही है, बहुत दिनों से मेहनत कर रहे हैं, फिर भी कोई भी तरक्की आपको देखने को नहीं मिलती है, तो आपको गुरुजी द्वारा ही बताया गया एक छोटा सा और आसान सा उपाय बता रहा हूँ जो कि आपको प्रदोष के दिन करना है और इस दिन आप कभी भी इस उपाय को कर सकते हैं। तो ध्यान से समझिएगा किस तरह से आपको उपाय को करना है। अगर आपको क्या करना है, एक धतूरा लेना है, ठीक है ना, ध्यान से समझना है, आपको एक धतूरा लेना है और शिव मंदिर जाना है। शिव मंदिर में जब जाते हैं आप तो शिवलिंग यानी महादेव के ऊपर एक धतूरा आपको चढ़ा देना है। चढ़ाते समय इस चीज़ का आप लोगों का विशेष ध्यान रखना है कि जब धतूरा आप चढ़ा रहे हैं तब उसकी डंडी जो है आपकी दिशा में नहीं होनी चाहिए, यानी कि आपके विपरीत दिशा में होनी चाहिए या दूसरे दिशा में होनी चाहिए। इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना है। और जब धतूरा आप चढ़ा रहे हैं तब महादेव का एक विशेष नाम है हाटकेश्वर महादेव। हाटकेश्वर महादेव का नाम स्मरण करते हुए आपको धतूरा चढ़ा देना है और उसके ऊपर आपको एक कलश जल चढ़ाते हुए धीरे धीरे महादेव से प्रार्थना करनी है। हाटकेश्वर महादेव का स्मरण करते हुए आपकी जो भी समस्या है उसे भगवान को बोलना है। अगर किन्हीं का विवाह में भी दिक्कत हो रही है, विवाह नहीं हो पा रहा है, तो वो भी इस उपाय को कर सकते हैं। उसके बाद महादेव से जो है वो धतूरा आप मांग के ले लीजिए, एक लाल कपड़े में उसको बांध कर अपने घर में रख दीजिए। अगर जिनका विवाह नहीं हो रहा है और जिनका व्यापार नहीं चल रहा है, व्यापार में वृद्धि नहीं हो रही है, तो अपने व्यापार वाले स्थान पे उसको वहां जाके आप रख सकते हैं। ऐसा करने से आप देखेंगे एक से दो प्रदोष करके देखिए, महादेव की दया जरूर आपके ऊपर होगी। आशा करता हूं कि दी गई जानकारी उपयोगी लगी हो। अगर कोई भी दिक्कत आता है तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं, आप प्लीज कमेंट किया कीजिए, मैं हर कमेंट का जवाब देता हूं। मिलते हैं और भी इस तरह की जानकारी के साथ, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।